नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel mister 360 Gupta पर। आज की वीडियो में दोस्तों जो मैच हम कवर करने जा रहे हैं वो मैच है दोस्तों बाईसवां टी ट्वेंटी मुकाबला, जो खेला जाने वाला है team Eastern Storm versus team Dolphin के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर हम आप लोगों को इस मैच की डीपली इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराएंगे, साथ में आपको बेस्ट से बेस्ट टीम प्रोवाइड कराएंगे और उसके अलावा आपको उसमें कुछ टिप्स भी प्रोवाइड कराएंगे, जैसे आप किस प्लेयर को कैप्टनसी दे सकते हो, किस प्लेयर को वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। तो ओवरऑल आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। और आप लोग अगर इस मुकाबले में एक रुपया भी अपना लगा रहे हो ना, तो वीडियो को बिना देखे इन्वेस्टमेंट मत करिएगा, क्योंकि वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो इसीलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल टीम होगी, जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी इस मैच की या फिर आने वाले जो भी मैच हैं क्रिकेट के, वो उन सभी की जो मेरी फाइनल टीम होती है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलती है, जहां पर मैं आपको अपनी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम देता हूं। यानी जिस टीम से मेरा इन्वेस्टमेंट होता है वो टीम मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे देता हूं। अभी के समय हमारे टेलीग्राम चैनल पे छः हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग भी अगर हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल का लिंक कमेंट में मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में चले जाना, जो सबसे पहले नंबर पे कमेंट हो, जो सबसे टॉप पर कमेंट हो, जो कमेंट पिन किया गया हो वो मेरे चैनल का लिंक रहेगा, जिस पर क्लिक करके सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा पाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे तो कमेंट में आपको चैनल का नेम मिल जाएगा, जिसको सर्च कर कर भी आप लोग चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर ऑल भी प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लेना। तो बात की जाए सबसे पहले ईस्टर्न स्टॉर्म की, तो इन्होंने अपना इस टूर्नामेंट में एक मुकाबला खेला और अपना ये एक मुकाबला जीते हैं और ये भी टूर्नामेंट में फर्स्ट पोजीशन पर है। डॉल्फिन्स की भी टीम ने अपना इस सीजन अपना एक मुकाबला खेला जिसमें ये भी जीत कर आ रहे हैं और ये भी ये भी टूर्नामेंट में टॉप मतलब सेकंड पोजीशन पर हैं। बाकी दोनों के पॉइंट्स जो हैं वो बिल्कुल बराबर हैं, तो कह सकते हैं दोनों टीम्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रहने वाली है। अब बात की जाए विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो आपके सामने तीन ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिए जाते हैं। तो बात करूँ मैं सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो आपके सामने तीन पिक हैं। एस मसांदो इंपॉर्टेंट नहीं है, ड्रॉप करिए। दो ऑप्शन आपके सामने आते हैं, जी रोल्फसन इंपॉर्टेंट प्लेयर है, नंबर तीन पर बल्लेबाजी करेगा आकर। लास्ट मैच में उनतालीस रन इसने बनाए हैं अपनी टीम के लिए। और यहाँ पे डी रिसो ओपन करेंगे आकर और इन्होंने अपनी टीम के लिए छाछठ रन बनाए और शायद not out भी रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों जो विकेट कीपर हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टॉप ऑर्डर पर आके बल्लेबाजी कर रहे हैं। रोल्सन ने लास्ट मैच में उनतालीस रन की पारी खेली है और डी रोसो ने छाछठ रन की। तो फिर यहाँ पर डी रोसो का परसेंटेज कम क्यों है, आपको इस बात को सोचना है और ध्यान लगाना है कि इनका परसेंटेज कम क्यों है।
कमेंट में बताइएगा कि इनका परसेंटेज कम क्यों है, आपको ये चीज़ हमें कमेंट में बतानी है। तो अभी के लिए देखिए यहाँ पर दोनों विकेट कीपर मुझे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, किसी को भी ड्रॉप करना रिस्क रहेगा तो मैं अभी के लिए दो विकेट कीपर के साथ यहाँ पर जाने वाला हूँ, क्योंकि दोनों विकेट कीपर काफ़ी अच्छी फॉर्म में और अपनी टीम के लिए ज़्यादा से ज़्यादा रन बना सकते हैं। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे रोल्सन को भी अपनी टीम में ट्राई करेंगे और यहाँ पे डी रोसो को भी अपनी टीम में पिक करके चलेंगे। अब बात की जाए दोस्तों बल्लेबाजी की, तो बल्लेबाजी ऑप्शन में आपको देखने को मिलेंगे। पहला नाम दोस्तों यहाँ पर इरवी का आएगा। लास्ट मैच में क्या बल्लेबाजी की इसने, आप इसका जाकर स्कोर कार्ड देखना, वहाँ पर काफ़ी अच्छा इसने परफॉर्म किया, अपनी टीम के लिए ओपन करने आएगा, तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है। लास्ट मैच काफ़ी अच्छा किया तो इनको पिक करना ज़रूरी है। दूसरी पिक यहाँ पे जी थॉमसन की, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको इनको भी पिक करना यहाँ पर ज़रूरी है। अब बात करते हैं आपके सामने दो प्लेयर्स हैं, जे साइनमैन और यहाँ पे टी खमोलो। जे साइनमैन का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है और टी खमोलो आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, लेकिन लास्ट मैच में जे साइमन ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था और टी खमोलो आउट हो गए थे। तो यहाँ पर मैं कुछ अलग करना चाहूँगा, मैं अपनी टीम में टी खोमोलो को पिक करूँगा, क्योंकि एक मैच के बेसिस पे हम लोग किसी एक प्लेयर को जज नहीं कर सकते। आप चाहें तो यहाँ पे चार बैट्समैन के साथ भी जा सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि इस मुकाबले में जे साइनमैन जो है वो फ्लॉप हो सकते हैं। लास्ट मैच में तो काफ़ी अच्छी इनिंग खेल गए थे उनचास रनों की, लेकिन ये आपको मैं बता दूं नंबर चार पर बल्लेबाजी करने आएंगे, जबकि जो टी खुमोलो है वो आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। तो आप अगर पिक करना चाहें तो यहाँ पर चार बैट्समैन के साथ भी जा सकते हैं। बाकी यहाँ पर और कोई ऐसा बैट्समैन जो इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा है। बात की जाए दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की, तो आपके सामने काफ़ी अच्छी ऑलराउंडर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे और सिलेक्शंस भी काफ़ी कम है सभी का। तो लास्ट मैच में यहाँ पे पी सुब्रमण्यन जो टीम के कैप्टन है, काफ़ी अच्छी बॉलिंग की और चार ओवर का कंप्लीट स्पेल कर रहा है, तो इंपॉर्टेंट है। एम अर्नोल्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेकिन नीचे से आपके सामने यहाँ पे बी पार्सन्स भी इंपॉर्टेंट है। चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग की थी इन्होंने, तो यहाँ पर हमें एक बैट्समैन ड्रॉप करना पड़ेगा और वो बैट्समैन मैं दोस्तों जे साइनमैन के ऊपर रिस्क ले रहा हूँ और इनकी अपनी इनको अपनी टीम से ड्रॉप करने वाला हूँ और इनकी जगह पर मैं बी पार्सन को भी करने वाला हूँ, क्योंकि ये भी आपको चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग करके देने वाले हैं। तो इसीलिए जो इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स रहेंगे वो तीन यहाँ पर रहने वाले हैं। बाकी जे स्मिथ ने लास्ट मैच में कुछ खास किया नहीं था, शायद इन्होंने बॉलिंग नहीं कराई थी, इसी कारण से इनकी जगह मेरी टीम में नहीं बनती है। बॉलिंग की मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पर मुंगरो चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग कराते हैं। प्लेयर तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो साउथ अफ्रीका की एक लीग हुई थी ना, वहाँ पर ये काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा रहा था। तो लास्ट मैच के आधार पर आप इसको अपनी टीम से बाहर तो नहीं रख सकते हैं। तो जो भी भाई लोग ग्रैंड लीग पे फोकस कर रहा हो तो यहाँ पर के मुंगरो को ज़रूर अपनी टीम में ट्राई करेगा। चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग लास्ट मैच में कराई तो इंपॉर्टेंट है। बाकी वो बार्टमैन इंपॉर्टेंट है। डी डुप्ले वीलन को आप पिक करना चाहे कर सकते हैं मुझे, लेकिन मैं इस मैच में इनको पिक नहीं करूँगा। मैं यहाँ पे के गुमेदे को पिक करूँगा। लास्ट पिक मेरी यहाँ पे टी टेलकोवे की रहने वाली है। बाकी आप अगर पिक करना चाहें ऊपर आप लोग यहाँ पे डी डुपे विलोन को अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। लास्ट मैच में एक विकेट इन्होंने निकाला है, आप चाहें तो इनके साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं इनके साथ जाने वाला नहीं हूँ।
तो देखिए मैंने अपनी टीम में टोटल दो रिस्क लिए हैं। पहला रिस्क मैंने यहाँ पे दी दुपा वेलन के ऊपर लिया और दूसरा रिस्क मैंने यहाँ पे जे साइनमन के ऊपर लिया। तो मुझे लगता है कि ये रिस्क वर्क करेंगे और किसी लॉजिक के आधार पर ही मैंने यहाँ पर रिस्क लिया है। आप चाहें तो किसी एक विकेट कीपर को ड्रॉप करिए और अपना मनचाहा प्लेयर पिक कर लीजिए, लेकिन मैं किसी भी विकेट कीपर को ड्रॉप नहीं करूँगा क्योंकि विकेट जो है वो बैटिंग को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फेवर करने वाला है, तो आपको एक अच्छा स्कोर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो देखा जाए मैंने अपनी टीम में ईस्टर्न स्टॉर्म के पाँच प्लेयर्स पिक किए हैं और छः प्लेयर मैंने टीम डॉल्फिन्स के पिक किए हैं। कॉम्बिनेशन की मैं बात करूं तो मैंने अपनी टीम में दो विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर्स, तीन गेंदबाजों को अपनी टीम में रखा है। टीम प्रीव्यू की मैं बात करूं तो दोस्तों मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर मैंने अपनी टीम में रो रोलियफसन को रखा है और यहाँ पे डी रोसो को रखा है। दोनों अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग करेंगे और ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। बैटिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पे जी थॉमसन को रखा है, नंबर ओपन ही करने आएंगे, एस एरवी ओपन करने आएंगे और टी खमोलो भी आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने यहाँ पे पी सुबरन को रखा है, चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग कराएंगे, अपनी टीम के कैप्टन है। बी पार्सन लास्ट मैच में दो विकेट निकाले हैं और चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग की है। एम अर्नोल्ड इंपॉर्टेंट प्लेयर है as a bowler. O Baartman important है, चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग ही कराएंगे। के गुमेदे को पिक किया और मैंने यहाँ पे टी थोलेकोवे को अपनी टीम में रखा है। अब यहाँ पर एक और मैं चॉइस बता दूं, आप मुंगरो को जरूर ट्राई करिएगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराता है ये। तो बात की जाए अपनी इस टीम में अब कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी किसको दी जाए, तो मैं देखिए बैट्समैन को ऑलवेज मैं नहीं प्रेफर करूंगा अपनी टीम में ऐसा कैप्टन कभी भी, क्योंकि इनके फ्लॉप होने के चांसेस ऑलवेज ज़्यादा रहते हैं। तो आप चाहें तो किसी एक विकेट कीपर को कैप्टनसी दे सकते हैं जो कि आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट दे देंगे, या फिर किसी एक ऑलराउंडर को कैप्टनसी दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो मेरी कैप्टनसी है वो मैं यहाँ पर देने वाला हूँ अपनी टीम में ओ बार्टमैन को। सीधे मैं इनको कैप्टनसी दे रहा हूँ। मुझे लग रहा है कि इस मैच में ये विकेट्स निकालने वाले हैं और काफ़ी विकेट निकालने वाले हैं, क्योंकि इनका सिलेक्शन लास्ट में देखिए कितना कम था और चार विकेट बंदे ने निकाले। तो बॉलर काफ़ी कमाल का, साउथ अफ्रीका की जहाँ पर मुंगरो ने अच्छा परफॉर्म किया था वहाँ उसी लीग में वो बार्टमैन ने भी प्ले किया था और इन्होंने भी अच्छा परफॉर्म किया था। वाइस कैप्टन आप यहाँ पे पी सुबरन सुबरन को बना सकते हैं। बाकी यहाँ पर मैं वाइस कैप्टन चलिए एसआरवी को रख लेता हूँ, ज़्यादा रिस्क नहीं लेते हैं। तो कैप्टन हमारे हैं वो बार्टमैन और वाइस कैप्टन है हमारे एसआरवी। तो मैं अपनी इस टीम को दोस्तों सेव कर लेता हूँ, आप लोग हमारी इस टीम को जाकर सेव कर लीजिएगा जहाँ पर भी आप लोग इन्वेस्टमेंट करते हो। तो इसी टीम के साथ दोस्तों मैं स्मॉल लीग के कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकता हूँ और इसी टीम के साथ दोस्तों मैं हेड टू हेड के कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकता हूँ। बाकी आप इसी टीम के साथ जीएल जीएल में कॉन्टेस्ट लगा देना। बस अपनी टीम में आपको कुछ चेंजेस कर लेने हैं, जैसे मुंगरो को पिक कर लेना है, आप और कोई एक्स्ट्रा ऑलराउंडर पिक कर सकते हो। बाकी अभी के लिए दोस्तों मेरी यही टीम रहने वाली है। तो आप लोग हमारे इस टीम का स्क्रीनशॉट्स का प्रीव्यू ले लें और जहाँ पर भी आपका इन्वेस्टमेंट हो वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम को यूज़ कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर मेरी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं खेलता या फिर मेरी टीम में कोई भी अपडेट होती है लास्ट मिनट में, तो जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, जहां पर मैं आपको बता दूं हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम देता हूं मैं। जिस टीम के साथ खुद इन्वेस्टमेंट करता हूं वही टीम मैं आपको देता हूं। तो अगर आप चाहते हैं वो टीम आपको भी मिले तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना। अभी के समय हमारे टेलीग्राम चैनल पर छः हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग भी बाकी मेंबर्स की तरह मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाना है, जो सबसे पहले नंबर पे कमेंट हो, जो सबसे टॉप पर कमेंट हो, जो कमेंट पिन किया गया हो वो मेरे चैनल का लिंक रहेगा, जिस पर क्लिक करके आप सीधा हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम का प्रॉफिट उठा पाएंगे। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे, कुछ सीखने को मिले तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो, पहली बार हमारे चैनल की वीडियोस को वॉच कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पास में जो बेल आइकन है इसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लीजिएगा। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी से जल्द ही एक नेक्स्ट वीडियो में एक और नए मैच को कवर करते हुए। तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस हों, जहाँ भी आपका इन्वेस्टमेंट हो, ऑलवेज आप विन करते रहें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में एक और नए मैच को कवर करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।